Welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ Tandoori chicken. एक बार फिर मैं आपके सामने Tandoori chicken की रेसिपी लाई हूँ। इस Tandoori chicken को मैंने gas पे बनाया है, तो ये बहुत ही जूसी है, बहुत ही स्पाइसी है और बहुत ही टेस्टी। इसे खा के बाज़ार से Tandoori chicken लाना ही भूल जाएंगे। तो सबसे पहले वन के जी चिकन लेंगे, उसको अच्छे से वॉश करके किसी छन्नी में डाल देंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और उसके बाद कोई गहरा बर्तन लेंगे तो इस तरीके से आप कट लगा लीजिए सारे चिकन में। देखिए मैंने इस तरीके से गहरे गहरे कट लगाए हैं और बड़े बड़े पीस भी लिए हैं। तो इसको कट लगाने से चिकन हमारा जल्दी कुक भी हो जाएगा और इसके अंदर मसाला अंदर तक ऑब्जर्व भी हो जाएगा। अब मैंने दो बड़े नींबू के जूस लिया है और मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और लहसुन अदरक का पेस्ट है, इसके अंदर मैंने हरी मिर्च भी ऐड करा हुआ है। और हम इसके अंदर एक बड़ा चम्मच नमक ऐड करेंगे। उसके बाद अब दो घंटे के लिए हम इसे रेस्ट पे रख देंगे। दो घंटे बाद इस तरीके से हम चिकन का सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। वन स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन स्पून धनिया पाउडर, हाफ स्पून हल्दी पाउडर, हाफ स्पून गरम मसाला, हाफ स्पून जीरा पाउडर, वन स्पून आमचूर पाउडर, वन स्पून हमने डाला चाट मसाला और इसके अंदर मैंने तंदूरी मसाला लिया है। अगर आपको स्पाइसी खाना हो तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। तो मैंने तीन बड़े चम्मच लिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे कस्तूरी मेथी डाला है और यहाँ पे फूड कलर भी ऐड करेंगे हम। दो छोटी कटोरी हम दही ऐड करेंगे। दही ऐड करने के बाद हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कम से कम आप इसको आधे से एक घंटे रेस्ट पे ज़रूर रखिए। जितनी देर आप रखेंगे उतना अच्छा चिकन में फ्लेवर आएगा, क्योंकि अंदर तक मसाला अब्जॉर्ब हो जाएगा। अब एक नॉन स्टिक पैन लेंगे, उसके अंदर मैंने यहाँ पे एक बड़ा स्पून मैंने बटर ऐड किया है। अब बटर को इस तरीके से घुमा लीजिए और उसके बाद अब इसके अंदर हम चिकन ऐड करेंगे और इसकी लीड लगा देंगे और पाँच से दस मिनट तक हम इसको लो से मीडियम फ्लेम पे कुक होने देंगे, ताकि जो चिकन का एक्स्ट्रा पानी है वो जल जाए और हमारा मसाला अच्छे से भुन जाए। तो पाँच से दस मिनट हो गए हैं, तो मैं एक बार खोल के देख लेती हूँ। तो चिकन में पानी लगभग जल चुका है, तो मैं इसको अच्छे से पलट देती हूँ और इसको अब लो फ्लेम पे मैं कुक करूँगी ताकि चिकन अच्छे से अंदर तक कुक हो जाए। तो पाँच मिनट मैंने लो फ्लेम पे इसे छोड़ दिया है ऐसे ही। पाँच मिनट हो गए हैं, अब मैं देख लेती हूँ। तो चिकन का सारा जो भी थोड़ा बहुत पानी था वो भी जल चुका है और चिकन अच्छे से कुक हो गया है। ये देखिए अच्छे से मैंने जो स्पून डाला ये अच्छे से इसके अंदर जा रहा है, तो ये अच्छे से कुक हो गया है। अब इसको हम लो से मीडियम फ्लेम पे खोल कर ही कुक कर लेंगे, जो मसाला अच्छे से हमारा भुन जाए। अब ये मसाला अच्छे से भुन गया है और मसाला अच्छे से भुन गया है और देखिए ऑयल भी अब नज़र आने लगा है। तो अब हम सारे चिकन को अच्छे से निकाल लेंगे। अगर चिकन ना गला हो तो आप इसको फाइव मिनट्स और कुक कर लीजिए लो फ्लेम पे। उसके बाद हमने जो दही दही का जो हमारा मसाला बचा हुआ था वो हम डाल देंगे और उसको फिर से हम भूनेंगे मसाले को।
तो ये देखिए हमारे पाँच मिनट में मसाला अच्छे से लो से मीडियम फ्लेम में मैंने इसको अच्छे से भून लिया है और ऑयल देखिए किस तरीके से आ गया है। तो ये मसाला अच्छे से भून चुका है। तो हम इसको गैस की फ्लेम बंद कर देंगे, इसे साइड में रख देंगे। अब चिकन में स्मोकी टेस्ट देने के लिए हम चिकन को इस तरीके से गैस पे हल्के हल्के से सेक लेंगे। हमें इसे कुक नहीं करना है, ओनली सिर्फ इसका हल्का हल्का सा हमें स्मोकी टेस्ट देने के लिए इस तरीके से करना है। तो ये देखिए हमारे चिकन में स्मोकी टेस्ट आ गया है। आप चाहे तो एक कोयला भी रख के बीच में गैस ऑन करके भी कर सकते हैं, तो इसमें और अच्छा फ्लेवर आएगा। तो अब मैं इस ग्रेवी के अंदर मैं चिकन ऐड कर दूँगी और चिकन ऐड करने के बाद हमें सिर्फ एक से दो मिनट तक इसको लो से मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेंगे। अगर आपको थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं आप इसके अंदर, पर मैंने नहीं किया है। अगर आपको थोड़ा सा ग्रेवी और चाहिए तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इस तरह से अलट पलट कीजिए और हमारा चिकन tandoori गैस पे ही रेडी हो गया है। तो आपने देखा हमने कितनी इजी तरीके से चिकन tandoori घर पे ही बनाया है। आप जब इस तरीके से चिकन tandoori बनाएंगे तो आप जब टेस्ट करेंगे तो आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये चिकन हमने तंदूर में नहीं बनाया बल्कि गैस पे बनाया है। तो इसमें यूज़ होने वाले सामान भी बेसिक हैं जो नॉर्मली घर में मिल जाते हैं। तो आप इस तरीके से बनाइए, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको चिकन की रेसिपी दिखाई है। तो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।